नकाब कर दिया है जब दिल्ली के रियाष्ट्रिय राजधानी दिल्ली NCR के साथ उत्र प्रदेश के गाजियाबाद में ये हालात हैं तो अंदाजा लगा सकते हैं कि यूपी की आदिश्टेनाथ सरकार में गुंडा राज और जंगल राज किस प्रकार से सर चड़ कर बोल र उत्रकार हमारे साथी विक्रम जोशी के परिजनों के साथ तो मैं अपनी संवेदनाए व्यक्त करता हूं पर क्या ये नहीं दर्शाता के उत्र प्रदेश जहां से प्रदान मंत्री खुद सांसद हैं और जहां राम राज्य की स्थापना करने का वादा कर आदित्यनाथ सत् राम राज्य तो दूर प्रदेश में व्यापक गुंडा राज भाजबपाईयों ने पैदा कर दिया है साफ है कि उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था और कानून के शाषन नाम की कोई चीज बची नहीं है और कानून व्यवस्था और सरकार का पूरी तरह से दिवाला निकल चुका है उत्र प्रदेश की ये घटना और जादा दुरदान्त है 16 जुलाई 2020 को हमारे दिवंगत पत्रकार साथी विक्रम जोशी की 17 साल की भांजी उसके साथ छेड चार्ज रवी नाम का एक गुंडा करता है और उस बिटिया के भाई को सरे आम विजे नगर गाजियाबाद में पीठता है विक्रम जोशी एक पत्रकार होने के नाते उत्र प्रदेश की पुलिस के पास मुकदमा दर्ज करवाने जाता है पर आदित्यनाद सरकार और उनकी पुलिस मुकदमा दर्ज नहीं करती रवी छोटू और अन्य बदमाश फिर घात लगाए बैठे रहते हैं और जब विक्रम जोशी अपनी बेहन के घर माता नगर गाजियाबाद में 20 जुलाई को जाता है तो ये गुंडे आठ बजे साएं को घर पर हमला बोलते हैं शीशियां फैंकते हैं विक्रम जोशी फिर पुलिस को फोन करता है एसेचो को फोन करता है एसेचो आने से इंकार कर देता है और जैसे ही विक्रम जोशी घर से बाहर जाता है दोनों बच्चीयों के साथ तो उसकी साड़े ग्यारा बजे निर्शन शत्या की जाती है उसकी छोटी सी अबोध बिचिया अपने बाप को जगा जगा कर कह रही है कि पापा उठ जाईए पापा उठ जाईए और हमें घर लेकर जाईए प्रन्तु विक्रम जोशी दुबारा कभी आँख नहीं खोलते आदित्यनाथ जी क्या आपकी भी कभी आँख खुलेगी आदित्यनाथ जी काश आपकी भी बेटियां होती काश आपका भी परिवार होता काश आपने भी अपनी भतीजी और भांजी के साथ छेड़ छाड़ की व्यथा सही होती काश आपके परिवार जनों को भी गुंडे विजे नगर गाजियाबाद में अगर आपको मालूम होता पीठते तो पता होता के दर्द कैसे होता है परिवार जनों का खोने का दर्द क्या होता है क्या मुख्यमंत्री आदितनाथ जी समझते हैं और उत्तर प्रदेश में तो साथियों पत्रकार होना पाप हो गया पत्रकारिता उत्तर प्रदेश में पाप हो गई है अपराद हो गई है याद करिए 29 अक्टूबर 2019 को लखीमपुर में इसी प्रकार से रमेश मिश्रा नाम के पत्रकार की दिन दाड़े हत्या कर दी गई मिड़े मील में नमक रोटी खिलाने की खबर दिखाने वाले पत्रकार पर एफायार दर्ज कर दी गई मिड़े मील में दूद में पानी मिलाकर बच्चों को दिये जाने की उत्तर प्रदेश में कलेई खोले जाने वाले पत्रकार भी पर वही एफायार कर दी गई पनारस में प्रदान मंत्री मोदी जी द्वारा गोद लिये गए गाउं की हकीकत उजागर करने वाले पत्रकार को सुप्रिया शर्मा पर भी मुकदमा दर्ज कर लिया गया योगी जी द्वारा फैजाबाद में खुद लॉकडाउन का उलंगन करने की खबर दिखाने वाले वायर के एडिटर सिदार्थ वर्दा राजन जी आज भी एफ आयार और मुकदमा भुगत रहे हैं बिजनोर में पांच-पांच पत्रकारों पर अधित्यनाथ जी ने एफ आयार दर्ज कर ली आजमगड में जब एक पत्रकार ने धोल की पोल खोल दी तो उसे एफ आयार दर्ज कर जेल की सलाकों के पीछे भेज दिया गया नौइडा में गाजियाबाद के साथ जो लगता है पत्रकारों पर अधित्यनाथ जी की पुलिस ने गैंग्स्टर एक्ट लगा दिया क्या पत्रकार अब भाजप्पा को गैंग्स्टर और गुंडे नजर आते हैं एक पत्रकार प्रशांद ने ट्विटर पर कुछ लिख दिया तो मुकदमा दर्ज हुआ बड़ा मुश्किल से सुप्रीम कोर्ट से छुट कर आया है UP में घटिया PPE किट की खबर चलाने वाले स्थानिये चैनल के खिलाफ FIR दर्जकर SIT की जांच बिठा दी गई क्या भाजप्पा शाशित प्रदेशों में पत्रकार होना अपराद हो गया है क्या पत्रकार अब गैंग्स्टर की परिभाशा में आते हैं क्या पत्रकारों के बुलाने से जानलेवा हमले होने पर विकरम जोशी जैसे पत्रकारों के बुलाने से पुलिस नहीं आएगी गुंडों को खासतोर से नामजद गुंडों दुआरा पत्रकारों की दिन दाड़े हत्या कर दी जाएगी और यही नहीं उस्तर प्रदेश के जो हालात हैं वो बहुत देनिये हैं और कुछ उधारन जरूरी है वो बात जो मैं कहने वाला हूँ उसके लिए 28 अक्टूबर 2018 को आगरा की अदालत में यूपी बार काउंसिल अध्यक्ष दर्वेश यादव जी की हत्या कर दी जाती है कहां है यूपी का शाशन और प्रशाशन बारा अक्टूबर 2019 को जहांसी में पंदत जगदीश सहित चार सदस्यों को जिन्दा जला दिया जाता है आज के यूग में जिन्दा जलाना कहां है भाजप्पा 14 अक्टूबर 2019 को जहांसी जिले के पीपरी बाजार में एक परिवार के चार लोगों की दिन दाड़े हत्या हो जाती है 29 अक्टूबर 2019 को लखीमपूर में पत्रकार रमेश मिश्रा जी का कतल कर दिया जाता है 31 दिसंबर 2019 को शामली में भजन गायक अजेब पाठक के पूरे परिवार को धार दार हत्यारों से काट काट कर काट काट कर फैंक दिया जाता है 4 जन्वरी 2020 को परियाग राज में यूसुफूर सेवायत शेत्र में सोंदत तिवारी उनकी पत्री और पाँच परिवार के सदस्यों को कतल कर दिया जाता है बड़े निर्शन्स और एमानविये तरीके से 25 अपरेल 2020 को एटा जिला के स्वास्त कर्मी राजेश्वर प्रशाद पचोरी के पांच सदस्यों की हत्या कर दी जाती है दो जुलाई 2020 को परियाग राज में विमलेश पांडे के पांच परिवारों को शायद इतना एमानविये और निर्शन्स अप्त्या नहीं होगी जो होता है और अब और अब विक्रम जोशी की निर्शन्स अप्त्या सरे आम होती है प्रंतु आदित्यनाथ जी हैं कहां भारतिय जनता पार्टी के शाशन में कानून का शाशन है कहां क्या ये वो रामराज है जिसका वाइदा भाजप्पा ने करके सत्ता ली थी इससे बड़ा गुंडा राज और जंगल राज हो ही नहीं सकता भारतिय जंता पार्टी ने उत्तर प्रदेश को अपराज प्रदेश में तप्दील कर दिया है और हमारी ये मांग है कि अगर अधित्यनाच जी उत्तर प्रदेश के नागरिकों की रक्षा करने में ऐस सक्षम है जैसा साफ साबित हो रहा है तो उन्हें अपनी गद्दी पर बैठे रहने का अधिकार नहीं ऐसे मुख्य मंतरी को खुद बखुद इस्तीफा दे देना चाहिए